नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक nashtarecipe शेयर करने जा रही हूँ जो बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में और झटपट से बना के तैयार करेंगे। खाने में बहुत ही टेस्टी होती है, बाहर से बहुत ही क्रिस्पी, अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट। आप शाम के टाइम में बच्चों की छोटी मोटी भूख में इसे बना के दे सकते हैं, नहीं तो शाम के चाय के साथ इसे आप बना लें। तो यहाँ पर हम इस नाश्ते को बनाने के लिए दो मीडियम साइज़ के कच्चे आलू और 1 कप सूजी से बनाएंगे। तो यहाँ पर हमारा जो ग्रेटर है वो तीन तरह का है, एक पतले वाले, एक मोटे वाले, एक मीडियम साइज़ के। तो जो मीडियम साइज़ का ग्रेटर है उसी से हम इस आलूओं को ग्रेट कर लेंगे। यहाँ मैं डायरेक्ट पानी में ही ग्रेट करती जा रही हूँ क्योंकि आलू को थोड़ा सा आप बाहर रख ले तो आलू के जो लच्छे हैं वो रेड हो जाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने सारे आलूओं को ग्रेट कर लिया है। अब इसे हल्के हाथों से इस तरह से चला लेंगे जिससे कि इसमें जो स्टार्च है वो निकल जाए। तो चलिए इसे मैंने दो से तीन बार पानी चेंज करके इसे अच्छे से धो लिया है। देख सकते हैं पानी बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है। तो इसे मैं साइड में रख लेती हूँ। तो यहाँ पर मैं एक कढ़ाई ले लूँगी, गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और इसे हम गर्म कर लेंगे। जैसे ही कढ़ाई गर्म हो जाए तो एक चम्मच तेल डालेंगे और तेल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। गर्म तेल में हम थोड़ी सी राई, जीरा, इसमें हम दो चुटकी हींग डालेंगे, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, इन सबको हम इस तरह से इसे अच्छे से हम पका लेंगे। जैसे ही ये सब पक जाए तो इसमें हम दो से तीन चम्मच तिल डालेंगे और तिल को हम कुछ सेकंड के लिए इसे हम इसी तरह चलाते हुए रोस्ट कर लेंगे। जैसे ही तिल अच्छे से रोस्ट हो जाए तब इसमें हम दो कप पानी डालेंगे। यहाँ पर हम एक कप सूजी का यूज करेंगे, इसीलिए हम इसमें दो कप पानी डालेंगे और आधा चम्मच चिली फ्लेक डालेंगे, काली मिर्च पाउडर और स्वादानुसार नमक डालेंगे और इस पानी में हम एक उबाल ले आएंगे। जैसे ही आपकी जो पानी है अच्छे से उबल जाए तो आप आलू के लच्छे को इस तरह से हाथ से निचोड़ कर इसका जो एक्स्ट्रा पानी है उसे निकाल ले और इस पानी में हम डाल देंगे। अगर आप तीखा खाना ज़्यादा पसंद करते हैं तो इसी टाइम पर आप रेड चिली पाउडर इसमें आप ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम लो फ्लेम पर तकरीबन दो मिनट के लिए इन लच्छे को पका लेंगे। जैसे ही दो मिनट के लिए इन आलू के लच्छे पक जाए तो इसमें हम ग्रेट किए हुए अदरक डालेंगे और एक कप सूजी डालेंगे। यहाँ पर मैंने बारीक वाली सूजी का यूज किया है। अगर आपके पास मोटे वाले सूजी है तो आप टेंशन ना ले, उसे मिक्सी में डालकर एक से दो बार उसे चला लें तो आपकी जो सूजी है वो बारीक हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं एक तरफ से सूजी डालती जा रही हूँ, एक तरफ से मिक्स करती जा रही हूँ। तो यहाँ पर आप गैस का फ्लेम लो करके ही आप पानी में सूजी को मिक्स करें। थोड़ी ही देर में देखेंगे कि सूजी अच्छे से पानी को सोख कर ली है और इस तरह से आप सूजी को कंटिन्यू चलाते रहें, नहीं तो आप थोड़ा सा भी सूजी को छोड़ेंगे तो सूजी में गुठलियाँ बनने लगेगी।
तो हमें इसे कंटिन्यू इसी तरह चलाते रहना जब तक कि अच्छे से सूजी मिक्स ना हो जाए। तो इसमें हम कटी हुई धनिया पत्ती और चटपटी स्वाद के लिए इसमें हम चाट मसाला पाउडर डालेंगे। पूरी तरह से ऑप्शनल है। अगर इसमें आप चाट मसाला डालेंगे तो खाने में बहुत ही चटपटा लगेगा। तो इसी तरह हम धनिया की पत्ती को भी इस तरह से मिक्स कर लेंगे। देख सकते हैं अच्छे से सूजी मिक्स हो गई है। उसे ढककर हम 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पर 10 मिनट हो चुके हैं तो इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे और सूजी के डो को इस तरह से हम फैला लेंगे जिससे कि सूजी का जो डो है वो थोड़ी सी ठंडी हो जाए। जब हल्का ही गर्म रहे सूजी का डो तो हम हाथ में तेल लगा के इसे हल्का सा इस तरह से इसे हम गूँथ लेंगे जिससे कि एक सार हो जाए और अच्छे से गूँथ जाए। तो यहाँ पर हम इस नाश्ते को शेप देने के लिए छोटे-छोटे बाउल इस तरह से लेंगे और उसे हम इस तरह से गोल कर लेंगे, चपटा करके इस तरह से हम इसका शेप दे देंगे। आप चाहें तो इस नाश्ते को कोई भी शेप दे दे अपने मनपसंद से। यहाँ पर मैं इस तरह के शेप दे रही हूँ। आपके पास कोई पेंसिल हो, पेन हो, इस तरह से होल करके इस तरह से उंगलियों से इस तरह से आप करते हुए इसका शेप दे दें। तो इसी तरह हम सारी जो नाश्ता है इसी तरह हम बना लेंगे। अब देख सकते हैं इस तरह से आप पेंसिल में या पेन में इस तरह से डाल के आप चला लें तो बहुत ही अच्छा सा शेप इस नाश्ते में आ जाएगा। तो इसी तरह हम सारे जो नाश्ता है उसे हम बना लेंगे। इस नाश्ते को शेप देने में थोड़ा सा टाइम शुरुआत में लगेगा, लेकिन एक दो कर लेंगे तो आसानी से बना लेंगे। देख सकते हैं यहाँ पर मैंने सारे जो नाश्ता है उसे बना के रेडी कर लिया। इसे हम साइड में रख लेंगे। अब हम नाश्ते को फ्राई करेंगे, जिसके लिए हमने गैस का फ्लेम ऑन करके कढ़ाई को गर्म कर लिया। इसमें हम तेल डालेंगे। तेल को भी हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल हमारे अच्छे से गर्म हुआ है कि नहीं तो उसे हम चेक करेंगे। तो यहाँ पर हमने थोड़ा सा जो नाश्ता का जो डो था वो गोल बनाकर इसमें हमने डाल दिया। देख सकते हैं अच्छे से गर्म हो गया है। तो अब हम इसमें एक एक करके जितना भी जो नाश्ता हमने बना के रखा था वो एक एक करके तेल में डालेंगे। जितना तेल में आ सके बस उतना ही आप इसमें डालें। जैसे ही एक तरफ से हल्का सा आपका लगे कि गोल्डन ब्राउन आपका नाश्ता हो गया है तो उसे आप पलट लें। इसे तलने के लिए आप गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखें। जैसे ही दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इसे हम तेल से बाहर निकाल लेंगे और बची हुई जो नाश्ता है फिर से हम तेल में डालेंगे और उसे दोनों तरफ से उलट पलट कर गोल्डन ब्राउन होने तक तल लेंगे। यहाँ पर मैंने इस नाश्ते को टोमेटो केचप और हरी धनिया की चटनी के साथ सर्व किया है। देख सकते हैं दूसरा बैच भी हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो चलिए मैं अपनी जो नाश्ता उसका आवाज़ सुना देती हूँ। देख सकते हैं कितनी क्रिस्पी जो है नाश्ता बन के तैयार हुई है। बाहर से क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट, देख सकते हैं। अगर ये सूजी और आलू के नाश्ते की रेसिपी आपको पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा। तो यहाँ पर हमारे सारे नाश्ते बन के तैयार हो चुके हैं। आप भी अपने घर पे इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई करें और आपका नाश्ता कैसा बना है कमेंट कर ज़रूर बताएं।